देवाधिदेव अरहत वीतराग परमात्मा बोहि दयाणम सद्गुरुदेव एवं आगमवाणी को भावमय वंदना। उपस्थित भव्य आत्माओं की भव्यता को प्रणाम। हम सबकी जिंदगी बहुत सारे विराध विरोधाभासों का एक संकलन है। अजीबोगरीब विरोधाभास हम सबकी जिंदगी में मौजूद रहते हैं। देखिए, उन विरोधाभासों में से एक विरोधाभास ये भी है कि आदमी जिसको बुला लेता है उसी से कतराता है, जो चाहता है उसी को नहीं भी चाहता है, जो मिल जाता है नहीं मिले तब तक उसकी बहुत तड़प, और जैसे मिल जाए वो चीजें महत्वहीन होने लगती है, महत्वहीन लगने लगती है। दूरियां आकर्षण देती है, नजदीकियां विकर्षण विकर्षित कर देती है। है नहीं विरोधाभास? बड़े अजीबोगरीब विरोधाभास है। ऐसे ही लोग चाहते हैं कि सब अच्छे कर्म करें हम, लेकिन फिर भी गलत कर्म कर बैठते हैं। चाहते हैं किसी के दुख का कारण न बने हम, लेकिन फिर भी जिंदगी में बहुत तो बार अपने सगे संबंधियों के लिए दुखों के निमित्त बन भी जाते हैं। हम सब सुकृत करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी हम सबसे दुष्कृत भी होते चले जाते हैं। अब सवाल पैदा होता है कि जब हम सुकृत करना चाहते हैं तो भला दुष्कृत हमसे क्यों हो जाते हैं? क्या कारण है? खोजा, क्या कारण? सुकृत करना चाहते हैं, दुष्कृत हो जाते हैं। बहुत सारे कारण हैं। एक कारण तो यह है कि हमको सुकृत की और दुष्कृत की समझ भी नहीं होती। चाहते हैं कि अच्छा बोलेंगे, अच्छा करेंगे, लेकिन कई बार उस अच्छे की परिभाषा भी समझ में नहीं आती, तो सुकृत की सही समझ न होने के कारण से भी हमसे दुष्कृत हो जाते हैं। दूसरी बात कि सुकृत की सही समझ कोई कैसे प्राप्त कर सकता है? कैसे प्राप्त कर सकता है कि सुकृत क्या और दुष्कृत क्या? लगता है कि हमें सही समझ है? हाँ, अगर एक आदमी यह सोचे कि मुझसे जुड़े हुए लोग किसी का बुरा ना हो, इसीलिए वो अपने आप को हर तरीके से योग्य बनाए और अपने आप को अच्छे कृत्यों के लिए झोंक दे, तब भी पता है क्या होगा? तभी साथ रहने वाले लोग कहेंगे कि तुम क्या हमें नीचा दिखाना चाह रहे हो, सब काम खुद ही क्यों कर रहे हो, तुम्हें क्या लगता है हम नहीं कर सकते? अब वो सुकृत करने जा रहा था, दुष्कृत हो गया। तो कई लोग कहते हैं महाराज साहब भला करो तो बुरा हो जाता है। अब एक तरफ तो हम कहते हैं कि कर भला तो हो भला, और दूसरी तरफ कहते हैं कि भला किया और बुरा हो गया। कई लोगों का ऐसा एक्सपीरियंस है। एक बार हम विहार कर रहे थे तो रास्ते के अंदर बहुत सारी ट्रक्स गुजरती है, आपको पता ही है। तो बहुत सारी ट्रक्स के पीछे बड़े अलग अलग तरह के कोटेशंस लिखे हुए होते हैं। तो एक ट्रक के पीछे लिखा हुआ था कि नेकी कर जूते खा, मैंने खाए तू भी खा। कि भैया अच्छा काम कर और जूते खा ले, मैंने खाए तू भी खा ले। तो ये बात पढ़ कर के हंसी आई कि अब तक तो बचपन से सुना था कि नेकी कर दरिया में डाल, है ना, अच्छा काम करो और भूल जाओ, और यहाँ तो उल्टी बातें सुनने को मिल रही है कि नेकी कर और जूते खा, ऐसा कैसे? लेकिन जब जीवन की गहराइयों में जाओ, झांको, अनुभवों से गुजरो, तो ये भी बातें समझ आएगी कि ऐसा भी होता है, अच्छा करने पर भी आपको बुरे का टीका मिलता है। क्यों होता है? गहराई में जाओ तो कारण समझ आएंगे कि यहाँ करने का भाव मात्र ही आरंभ कहलाता है। मैं करूं यह भाव मात्र ही आरंभ है। चाहे मैं नेकी ही क्यों ना करूं, चाहे मैं भला कर, कार्य ही क्यों ना करूं, जहां भी करने का भाव आया, कर्ता भाव आया। मैं करूं, करके दिखाऊं, लोगों का भला करवा करवा दूं, सबका हित साथ दूं, किसी को नुकसान नहीं पहुंचने दूं। लेकिन जैसे ही करने के भाव से गया आदमी, वैसे ही उसको कहीं ना कहीं तो ठेस लगेगी, चोट लगेगी। और ये चोट किनको नहीं लगती? अगर हम आध्यात्मिक सूत्रों को समझें और इन आध्यात्मिक पुरुषों की जिंदगानी को देखें तो कई बार बड़ी हैरानी होती है कि जो जीव तीर्थंकर गोत्र का बंध करता है वो इसी भावना के तहत तीर्थंकर गोत्र का बंध करता है कि जो सत्य मुझे मिले तो सबको मिले, जो मुझे मार्ग मिला तो सबको दूं, मुझे ज्ञान मिला तो सबको दूं, मुझे मुक्ति मिली तो सबको मिले। बौद्ध कथाओं में एक कथा आती है महायान मार्ग की कहते हैं कि गौतम बुद्ध के बाद उनको मानने वाले लोगों में दो पंथ बन गए। जैसे जैनों में दो पंथ बने ना, श्वेतांबर और दिगंबर, ऐसे ही गौतम बुद्ध के बाद भी दो पंथ बन गए, एक हीनयान कहलाया और दूसरा महायान कहलाया। हीनयान संकड़ा मार्ग, महायान बड़ा मार्ग, विशाल मार्ग। महायान के लोग कहते हैं कि गौतम बुद्ध का जब निर्वाण का समय आया तो आकाशीय देवता उनकी सेवा में उपस्थित हुए और बोले कि अब आप निर्वाण को उपलब्ध होने वाले हो, अब आप मुक्त हो जाने वाले हो, अब आप दोबारा इस संसार में नहीं आओगे, तो इन सारे लोगों का क्या होगा जो तुम पे बहुत भरोसा करते हैं, जो तुम्हें बहुत प्रेम करते हैं, जो तुम्हारे संदेश को सुनना चाहते हैं और जिनको ये भरोसा है कि तुम हो तो हमारी दुख दुखों से मुक्ति हमें मिल जाएगी। कहते हैं कि गौतम बुद्ध ने उन देवताओं की बातें सुन करके अपना संकल्प जाहिर किया कि मैं तब तक मुक्त नहीं होऊंगा जब तक कि मैं इन सारे लोगों को मुक्त ना कर दूं, मैं इन सबको साथ लेकर जाऊंगा। अब बड़ी हैरानी की बात है ना, इसीलिए गौतम बुद्ध के आगे करुणावान शब्द लगता है कि वे बहुत करुणाशाली व्यक्तित्व के धनी थे। उनके भीतर इतनी करुणा भावना थी कि मैं मुक्त हूं तो सबको साथ लेकर के मुक्त हूं, मैं अकेले मुक्त नहीं होना चाहता। मुझे सिद्धि मिले तो सबको मिले, मुझे सत्य मिला, मुझे आनंद मिला तो सबको मिले। और ये भावना के तहत वे रुके रहे। और ऐसा महायान वाले कहते हैं कि गौतम बुद्ध ने अभी दोबारा जन्म लेना है और जब वे दोबारा जन्म लेंगे तब बहुत सारे लोगों को साथ लेकर के मुक्त होने वाले हैं। मतलब मुक्त होते हुए भी रुक गए। जैन सूत्रों में ऐसे व्यक्तियों को हम सर्वार्थ सिद्ध विमान के देवता कहते हैं कि वो सर्वार्थ सिद्ध को, सर्व अर्थों को सिद्ध कर लिया, फिर भी एक भव अपना बाकी रखा, कोई ना कोई संकल्प बाकी बच गया, चाहे यही शुभ संकल्प क्यों ना रह गया हो कि मैं सबको मुक्ति दूं फिर मुक्त बनूं। ये भावना बुद्ध पुरुषों को भी संसार में एकाध और जन्म करने के लिए रोक लेती है। लेकिन इसके आगे की बात यह है कि जब वो ऐसी भावनाओं की वजह से तीर्थंकर गोत्र आदि का बंद कर लेते हैं, तीर्थंकर बन जाते हैं, मास्टर बन जाते हैं, महापुरुष बन जाते हैं। और तीर्थंकर का मतलब है कि इस घाट से उस घाट लोगों को ले जाने के लिए जिम्मेदारी ले लेते हैं।
तीर्थयरा शब्द है प्राकृत भाषा में। तीर्थयरा का मतलब होता है कि तीर्थ को, तीर्थ पे, तीर्थ यानी जहां तैरा जाता है, जैसे नदियों के मुहाने पे तीर्थ बने होते हैं, तो वैसे ही संसार रूपी किन, एक किनारे से लोगों को निर्वाण की ओर ले जाने के लिए जो बीड़ा उठाते हैं उनको तीर्थयरा कहते हैं। तो वे एक तरह से ऐसे मल्लाह है, ऐसे मास्टर है कि लोगों को ले जाने के लिए भावना रखते हैं, तीर्थयर बन भी जाते हैं। लेकिन पता है बनने के बाद क्या होता है? उनको लगता है कि उनके जो शिष्य बने, उनकी जो शिष्याएं बनी, उनसे जो लोग जुड़े, वे सारे लोग भी अपनी अपनी सोच से ही उनकी वाणी को समझ पा रहे हैं, अपनी सोच को छोड़ करके उनकी वाणी को नहीं समझ पा रहे। और तब उनके हृदय में इस संसार के स्वरूप को जानते हुए एक खेद पैदा होता है और वे जानते हैं कि ये मेरा अंतिम बंधन बचा कि मैंने तीर्थंकर होने का कल्प किया, इसलिए मैं ठहरा हुआ हूं, वरना केवल ज्ञान होने के बाद ही वे मुक्त हो जाते, अंतकृत हो जाते। केवली हुआ और मुक्त हो गए, लेकिन वे अंतकृत नहीं होते। आप सोचो उस व्यक्ति को जिसको पूर्ण ज्ञान हो गया और उसके बाद भी वो शरीर के अंदर रहता है और शरीरधारियों के साथ में रहता है, अज्ञानियों के बीच में रहता है। अब एक जागा हुआ व्यक्ति हम जैसे सोए हुए लोगों के बीच में रहता है तो उसकी क्या स्थिति होगी, और सोए हुए लोग उसके बारे में क्या क्या बातें बनाते होंगे। अगर वो ज्ञान भी देगा तो लोग कहेंगे अच्छा जिनको शौक पड़ा है लोगों को ज्ञान देने का, समझ देने का, अरे हम अपने सपनों में सोए, तुम हमारा घर बार क्यों छुड़वा रहे हो, तुम हमारे को ज्ञान क्यों दे रहे हो, हमें गलत आदतों की पहचान क्यों दे रहे हो? हम ठीक ही तो है, अगर सामने वाला मारे और हम भी मारे तो ठीक ही तो है। और आप कहते हो कि सामने वाला मारे और तुम मार खा जाना, क्योंकि वो तो निमित्त है और उसका तो कोई दोष नहीं है। तुमने कभी अतीत में किसी को मारने का कल्प किया होगा, इसीलिए कोई तुम्हें मार रहा है। अगर ऐसी बात कोई सुने तो कहेंगे तुम मूर्ख हुए, तुम दुनिया में रहने के लायक नहीं हो, तुम्हें इस दुनिया की प्रैक्टिकल जानकारी क्या है। और ऐसे हम मार खाते रहे तब तो दुनिया वाले हमें मारती चली जाएगी, भोंदू बना देगी, मूर्ख समझेगी, और फिर हम जैसों के लिए दुनिया रहने लायक ही नहीं बचेगी, तो क्या हम मर जाए क्या? अच्छा यही है कि एक मारे तो हम भी वापस दो मार के आए, कम से कम चित्त को शांति तो मिले। अब हैरान होगे, बहुत से लोगों की ऐसी सोच होती है। एक बार दिल्ली के अंदर हम लोग कहीं विचरण करते हुए किसी स्थानक में पहुंचे। दिन के समय में एक महिला आई और कुछ देर तक अपनी बातें करने के बाद बोली कि महाराज साहब मुझे गुस्सा बहुत आता है। तो हमने जैसे समझाते वैसे उसको भी समझाया कि बहन गुस्सा क्यों करते हो, सबके गुणों को देख लो, और किसी ने कुछ बुरा भी किया तो ऐसा विश्वास करो ना कि वो तो निमित्त है, निर्दोष है, आप उसकी व्याख्या ऐसी क्यों करते हो कि तुम्हें गुस्सा आए। बोले महाराज साहब आपकी सारी बातें ना प्रैक्टिकल नहीं है। मेरा पति या मेरा बेटा या मेरा कोई भी सगे संबंधी मुझे कुछ बहुत सुनाता है, मैं तंग आ जाती हूँ ना, मैं जब वापस सुना देती हूँ तभी मुझे चैन पड़ता।
बोलते जब वापस लड़ लूं, वापस सुना दूं, वापस गालियां दे दूं, वापस उनकी बराबरी कर लूं, तभी मुझे शांति मिलती है, उसके बिना मुझे शांति नहीं मिलती। और आप कह रहे हो कि शांति पानी है तो मौन रखना सीखो, ऐसा कोई होता है क्या? अगर ऐसा करेंगे महाराज साहब तब तो हम घर में रह ही नहीं सकते, फिर तो हर आदमी आएगा, कोई इधर से जूते मारेगा, कोई उधर से जूते मारेगा, हम तो ऐसे मार ही खाते रहेंगे। बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं। कई लोग प्रवचन की सभा में तो ऐसा नहीं बोलते, सुनते वक्त तो कहते हैं हाँ महाराज साहब बिल्कुल बात सही है, निमित्त सदा निर्दोष है, अपने अपने कर्मों का फल हर आदमी भोगता है। लेकिन पीछे जाकर के हर आदमी कहते हैं ठीक है महाराज साहब की बात है, लेकिन प्रैक्टिकल थोड़ी, इस दुनिया में जीना है तो ऐसे थोड़ी काम चलेगा, यहाँ तो सब कुछ करना ही पड़ेगा, झूठ भी बोलना पड़ेगा, चोरी भी करनी पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी तो अस्त्र शस्त्र भी उठाने पड़ेंगे, लोगों को बोलना भी पड़ेगा, सुनाना भी पड़ेगा, दिखाना भी पड़ेगा, नहीं तो लोग तो हमें उल्लू समझेंगे, मूर्ख समझेंगे, और फिर हमारे को मूर्ख समझ के वो कैसा भी व्यवहार करेंगे। आप बताओ ये बातें सच है या नहीं जो मैं बोल रही हूँ? कहीं लगता है आपको भी ऐसा लगता है? अगर अनुकूल अनुकूल वातावरण मिले ना तो लगेगा कि नहीं ज्ञान की बातें सच है, और जब प्रतिकूलता जरा सी आ जाएगी ना तो लगेगा नहीं नहीं व्यवहारिक जिंदगी में तो क्रिया की प्रतिक्रिया करनी चाहिए, ईंट का जवाब पत्थर से देना ही चाहिए। जब प्रतिकूलता आएगी तो ये सारी अच्छी बातें है ना सब गायब हो जाने वाली है। यही तो कारण है कि हर साल हम पर्युषण की साधना करते हैं और थोड़े दिनों बाद में वापस है या नहीं, थोड़े दिनों बाद में क्या होता है? ये ज्ञान की बातें याद रहेगी? निमित्त सदा निर्दोष है याद रहेगा? अरे याद रख लिया तो जिंदगी जीना मुश्किल नहीं हो जाएगा? सोचो। तो तीर्थंकरों को भी तब खेद पैदा होता है कि उन्हें लगता है कि उन्होंने ज्ञान दिया और उल्टा होकर के लोग उनको कहने आए कि आप इम्प्रैक्टिकल हो, आप प्रैक्टिकल ही नहीं हो, छोड़ो, आप लायक ही नहीं हो हमारे, आपकी बातें हमारे समझ में नहीं आती। और तब तीर्थंकरों को लगता है कि ये कौन सी करुणा बाकी रह गई जो मैं बोल रहा हूं, अगर मैं ना भी बोलूं तो क्या फर्क पड़ना है, जिसको जैसे रहना है उसको वैसे ही रहना है, और जिसको मेरी बातों से जो अर्थ निकालने हैं उसको वैसे अर्थ निकालने हैं। और कल को किसी तीर्थंकर के अगर फॉलोवर्स बन जाए, संग बन जाए, तो बाकी के लोग क्या कहते हैं पता है आपको? महावीर के संबंध में भी ऐसी चर्चाएं हुआ करती थी, सूत्रों में उनका उल्लेख आता है कि कई लोग जो महावीर के भक्त थे, महावीर के शिष्य हो गए, उनको अन्य मतावलंबी लोग कहते थे कि तुम्हारा महावीर कल तक तो ठीक था जब अकेले रहता था, जंगलों में साधना करता था, मौन रखता था, आज देखो ना बोलता है, भरी सभाओं के बीच में बैठता है और अपने साथ में कितने सारे चेले चेलियों को साथ लेकर के चलता है। ये भी सब राजनीति है।
अब महावीर में वो बात नहीं रही जो पहले थी, जब वो तपस्या करता था। देखो, दुनिया साधक को पूजती है, साधना करता हुआ व्यक्ति नजर आता है, क्योंकि साधना करते वक्त वो त्याग कर रहा है, तपस्या में है, मौन में है, ध्यान में है, गोचरी भी नहीं करता, उपवास भी करता है, तो साधक समझ में आता है। Virat Guruji अक्सर कहा करते कि दुनिया साधक को पूछती है, सिद्ध को नहीं। सिद्ध को तो वो पत्थर मारती है, क्योंकि सिद्ध उसके समझ के परे की चीज है कि ऐसा कैसे व्यक्ति कि इतने सारे लोगों को अब जोड़े जा रहा है, अब लोगों को ज्ञान दे रहा है, घर घर जाकर के उनको उपदेश दे रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये भक्तों को जोड़ रहा है, ये अपनी संस्था खड़ी कर रहा है। अब वो ना भी खड़ी कर रहे हो, लेकिन वो बोलेंगे तो लोग तो जुड़ेंगे ना, और जब लोग जुड़ेंगे तो उनकी व्यवस्थाएं भी बनानी पड़ेगी, और जब व्यवस्था बनेगी तो कई लोगों से मदद भी लेनी पड़ेगी। बुद्ध के लिए वर्णन आता है कि बुद्ध जब गांव-गांव जाते थे तो अपने भिक्षुओं को बोलते कि जरा जाना उन लोगों के घरों में भी जो श्रेष्ठी हो और जिनके पास खूब धन पड़ा हो, लेकिन उनको ये ना पता हो कि उनको धन कहाँ खर्चना है, तो जरा जाना और उनको भी बोध देकर के आना, क्योंकि वे लोग धन खर्च करेंगे तो भिक्षुओं को रहने के लिए निवास स्थान मिलेंगे। अब आप सोचो, गौतम बुद्ध स्वयं एक राजपुत्र रहे हैं और जब आज वे भिक्षु बन गए हैं, उनको धन से कोई प्रयोजन होना चाहिए क्या? और अगर उनको धन से ही प्रयोजन है तो अपने पिताजी को ही पत्र भेज दे, पिताजी उनको सारा व्यवस्था नहीं दे देंगे? उनके पिताजी को भेज दे पत्र कि भाई हमें इतने धन की जरूरत है, हमारे भिक्षुओं को रहने के लिए, भोजन के लिए, वस्त्रों के लिए, आवास आवास आदि सबकी व्यवस्था के लिए इतने सोनैया चाहिएंगी, आप भिजवा दो। लेकिन बुद्ध ने ऐसा तो नहीं किया, महावीर ने ऐसा तो नहीं किया। घर घर से जाकर के भिक्षा ली, क्यों ली? लोगों ने बातें नहीं की होगी कि जब फिर राजपाट छोड़ना ही क्यों था, अगर तुम्हें वापस इन सब व्यवस्थाओं की जरूरत है तो राजपाट क्यों छोड़ा? श्रेष्ठी पुत्रों को क्यों प्रभावित कर रहे हो, क्यों उनसे दान देने की प्रेरणा दे रहे हो? आदमी आदमी है, उस युग का आदमी हो या इस युग का आदमी हो, आलोचना और निंदा करने से कोई बाज आता है? टीका टिप्पणी करने से कोई रुका है? ना सतयुग में रुका, ना किसी युग में रुका, हर युग में ही आदमी तो टीका टिप्पणी करता ही है। बुद्ध के सामने भी बड़ी टीका टिप्पणियां हुई, लोगों ने सवाल किए, महावीर से सवाल हुए, महावीर के बारे में लोगों ने सवाल किए, तो महावीर ने क्या कहा, बुद्ध ने क्या सोचा, उनकी क्या दशा होगी, सोचो जरा। जिन्होंने सब कुछ छोड़ा, खुद को उपलब्ध कर लिया, अब वापस हम जैसे अज्ञानियों पर करुणा करके बोल रहे हैं, और हम जैसे लोग उनसे ज्ञान पाकर के वापस उन्हीं को उन्हीं को उपदेश दे रहे, उन्हीं को ताना सुना रहे, उन्हीं की टीका टिप्पणी कर रहे कि भैया ये क्या जरूरत है अब तुमको। तो बुद्ध ने क्या कहा कि मैं एक राजपुत्र था, मैं चाहता तो वहां से भी धन ले सकता था, लेकिन नहीं, ये सारे श्रेष्ठी लोग जब दान देंगे तो ये नहीं जानते कि ये बुद्धत्व के मार्ग पर अपना एक कदम आगे बढ़ाएंगे। जब ये बुद्ध को भिक्षा देंगे तो ये अपने जीवन में कुछ ऐसा सत्कर्म कर पाएंगे कि ये भी किसी दिन बोधि को प्राप्त कर सके, ऐसी पात्रता इनमें डेवलप हो सकेगी। आप सोचो, क्यों दान लेता है, क्यों साधु घर घर से भिक्षा ले रहा है, क्या जरूरत है, एक जगह व्यवस्था हो जाए। लेकिन नहीं, जितने लोग भिक्षा देंगे और भावों से देंगे अगर, तो वे भी अपने जीवन में बोधि प्राप्त करने की पात्रता प्राप्त कर लेंगे, क्योंकि बिना दिए लेने की पात्रता भी नहीं आती। इसीलिए हर धर्म ने दान की बात कही। महावीर के समक्ष जब ऐसी बातें आती कि अब ये सब लोग क्यों, जब पहले अकेले थे तो अब लोग क्यों, महावीर जानते हैं कि लोगों का जुड़ना और उनके द्वारा ज्ञान की का खिरना, उनकी वाणी का झरना, ये सब अब पूर्व रचित, पूर्व सृजित, उनके अपने द्वारा अनुबंधित तीर्थंकर गोत्र कर्म की निर्जरार्थ है। अब वे बोलेंगे तभी उनके वो बाकी के कर्म जो बच गए हैं वो भी खत्म होंगे और तभी वे पूर्णतया निर्वाण को उपलब्ध होंगे। मुक्ति तो तभी हो गई जब केवल्य हुआ, मुक्ति तो तभी हो गई जब वीतराग हुए, लेकिन मोक्ष और निर्वाण में फर्क है। मोक्ष मोह के क्षय होने का नाम है और निर्वाण इस संपूर्ण देह आदि व्यक्तित्व के, इस छवि के ही निकल जाने का नाम है। जब देह भी ना बचे उसका नाम निर्वाण, और मोह ना बचे उसका नाम मोक्ष। मोक्ष तो तेरहवें गुणस्थान में हो गया, बारहवें के अंत में ही हो गया, क्षीण मोहनीय हुआ और मुक्त हो गए। लेकिन निर्वाण कब हुआ? केवल ज्ञान के तीस वर्ष, चालीस वर्ष, बयालीस वर्ष बाद। किसी को और ज्यादा वर्षों तक जीना पड़ा तो उनको पता लगा कि इस संसार में सुकृत करने पर भी क्या होता है। तो वे तो वीतराग है, इसलिए उनको फर्क नहीं पड़ता। वे जानते हैं कि वे बोधि देते हैं तब भी लोग उनको पत्थर मारते हैं। वे जानते हैं कि वे करुणा देते हैं, ज्ञान देते हैं, प्रेम देते हैं, तब भी लोग उनके ऊपर तरह तरह की व्याख्याएं निकालते हैं, लेकिन उनको फर्क नहीं पड़ता। लेकिन उनको एक बात समझ आ गई कि सोए हुए आदमी को जगाना खतरनाक है।
उत्तराध्ययन सूत्र के छठे अध्याय में गाथा, चौथे अध्याय में गाथा आती है कि सुते सुयावी पड़िबुद्ध जीवी नोवीस से पंडिया सुपन्ने घोरा मुहूर्ता अबलम शरीरम भारंड पक्षी वचर पमत्तो। सुते सुयावी परिबुद्ध जीवी, इन सोए हुए सारे लोगों में अगर तुम जागृत हो, प्रतिबुद्ध हो, नो वीस से पंडित आशु पन्ने, हे पंडित, हे आशु प्रज्ञ, तुम इन सोए हुए लोगों पे भरोसा मत करना, क्योंकि ये नींद में कह भी देंगे ना कि मुझे तारने आना, और तुम चले भी गए ना उनको जगाने के लिए। कई लोग होते हैं नींद में सोने से पहले कह करके सोते हैं कि मुझे जगा देना, लेकिन जब आप उनको जगाने जाओ ना, जब आप जगाने जाओ तो इतने सुंदर सुंदर गीत सुनने को मिलते हैं कि आपको लगेगा कि भैया मैं जगाने आया ही क्यों था, है ना। तो कहा सुते सुयावी परिबुद्ध जीवी नो वीस से पंडी आसु पन्ने, हे पंडित, हे आशु प्रज्ञ, तू इन पे भरोसा मत करना, तू केवल अप्रमत्त होकर के अपनी साधना करना, क्योंकि ये लोग जगाए जाने पर भी मारेंगे और तू ना जगाएगा तो भी मारेंगे। इसलिए कहा भारंड पक्षी व चरप प्रमत्तो, भारंड पक्षी की तरह अप्रमत्त होकर के विचरण करना। घोरा मुहूर्ता अवलम शरीरम, शरीर निर्बल है और काल घोर है, न जाने कब मृत्यु आ जाए, इसीलिए भला करने के चक्कर में रुकना मत, भारंड पक्षी की तरह बन जाना। भारंड पक्षी की एक विशेषता बताई सूत्रों में कि वो ऐसा पक्षी होता है कि उसका खाना वो जमीन पे झुकता है और खाना लगता है तो उसको सदा भय सताता है कि ऊपर से कोई वार आ गया तो वो मर जाएगा, इसीलिए वो नीचे झुकता और ऊपर देखता, नीचे झुकता ऊपर देखता, सतत अप्रमत्त बना रहता है, सावधान बना रहता है कि कहीं मुझे किसी प्रकार से दुर्घटना ना हो जाए, कहीं मैं मृत्यु ना प्राप्त कर लूं। तो कहा जैसे वो हर क्षण अप्रमत्त रहता है अपने आहार आदि को ग्रहण करते समय, ऐसे ही हे साधक तू भी सतत सावधान रहना। तो सवाल यह है कि बुद्ध पुरुषों को भी बोले जाने पर क्या मिलता है, ज्ञान दिए जाने पर क्या मिलता है। तो बुद्ध पुरुष इस बोधि को जानते हैं, क्योंकि वो तो बुद्ध हो चुके, इसीलिए वे जानते हैं कि ये दुनिया सब अपने अपने कल्प में सोए हुए हैं, अपने अपने कल्पनाओं में सोए हुए लोग हैं, और इनमें अगर कोई व्यक्ति अच्छी कल्पना करके भला करने जाता है तो उसको भी लोग कहेंगे भैया बड़ा दाना दाता आया है, बड़ा पुण्य कर्म करना चाहता है, हमें खाना खिला करके तुम अपने पुण्य कर्मों को बांधना चाहते हो क्या?
लोग बड़े अजीबोगरीब है, आप उनको खाना ना खिलाओ तो भी गुस्सा करेंगे और खाना खिलाओगे तो कहेंगे देखो दान करके अपना नाम लेना चाहते हैं जी, देखो सेवा करके ये संस्था के पद से छूटना नहीं चाहते, संस्था के पद को छोड़ना नहीं चाहते, इसी पे बने रहना चाहते ताकि लोग इनको कभी जाने ना दे, इसीलिए ज्यादा से ज्यादा आगे से आगे बढ़ करके सेवा कर रहे हैं। यानी करो तो सुनो, न करो तो भी सुनो। ऐसे में क्या करना? तो सूत्रकार कहते हैं कि देखो आप कर्ता भाव से मुक्त हो जाओ, आरंभ भाव से मुक्त हो जाओ। मैं कुछ अच्छा करने जाऊं ऐसी सोच भी मत रखो, फिर क्या होगा? केवल सद्भावित रहो कि सबका मंगल हो, और तब तुम्हारे अंदर से कोई कर्म उठ जाए और वह कर्म तुमसे सहज हो जाए, तो सहजता से हो जाने वाले कर्म को होने देना। जैसे सहज दान की भावना आई, सहज तप की भावना आई, सहज सेवा की भावना आई और वो कर गुजरे, तो उसका परिणाम क्या होगा कि करने के बाद तुम उस चीज के प्रति लगाव परक नहीं बनोगे। वो घटना घटेगी और घटने के साथ ही हट जाएगी। सुकृत की परिभाषा क्या बताई सूत्रों में कि जो घटना घटे और घटने के साथ ही जिसका चित्त पे कोई प्रभाव अंकित न होवे, समझना कि वो घटना निर्जरा के लिए थी, निर्जरा हो गई, बात खत्म। कई बार हुआ होगा आपसे कि किसी से सहज आपको सहयोग दे दिया गया, आप आगे बढ़ गए, आप भूल गए कि आपने कभी सहयोग भी दिया था, आपके चित्त पे उसका कोई प्रभाव नहीं बना, और कुछ सालों बाद आपको पता लगता है कि आपने जो सहयोग दिया था वो व्यक्ति वापस किसी न किसी रूप में आपकी मदद करने पहुंच गया। तो आप कहते हो मैं तो भूल ही गया था। ऐसे कई संत होते हैं, उनके मुख से कुछ ऐसी वाणी निकल जाती है, किसी लोगों का भला हो जाता है, वे तो आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन बाद में लोग आकर के कहते हैं कि महाराज साहब जी आपके मुख से ये वाणी निकली थी, मेरा को भला हो गया था। आप कहते हो अच्छा भैया हो गया होगा। जैसे नदियां है, किनारों से आके गुजर जाती है, किसी को पानी मिल गया तो मिल गया, किसी ने पानी निकाल लिया और ले लिया तो ले लिया, लेकिन नदियां इसलिए नहीं रुक रही थी तुम्हारे पास में कि तुम जरा सिंचाई कर लो, तुम जरा पानी निकाल लो, तुम जरा अपने घरों की खेतों की बुवाई कर लो या सफाई कर लो। नदियों का कोई प्रयोजन नहीं था, वो तो अपनी गति से आगे बढ़ रही थी। किसी ने ले लिया सहयोग तो ले लिया। जब कोई जिंदगी ऐसे जीता है कि मेरे भीतर से निर्जरार्थ कुछ घटना घटनी है तो घट जाए, लेकिन मैं आगे पीछे कोई योजना नहीं बनाता, कोई कल्पना नहीं बनाता, तो उस व्यक्ति से भी सत्कर्म होता है, लेकिन उस व्यक्ति का कोई भी कर्म उसको भविष्य के साथ कोई अनुबंध नहीं कराता, प्रतिबंध नहीं कराता, उसमें कर्ता भाव नहीं लाता। और चूंकि उसमें कर्ता भाव नहीं आता, इसीलिए उसके द्वारा किए गए कर्मों का परिणाम अच्छा हो या बुरा हो, वह अप्रभावित रह पाता है। वो मुक्ति का साधक है। जिसके द्वारा कर्म कुछ भी घटित हुआ भी तो उसने अपने चित्त पर उनका कोई प्रभाव अंकित नहीं होने दिया।
यानी कि कर भला तो हो भला या कर भला तो हो बुरा, इन दोनों ही विकल्पों से मुक्त हो जाओ। भला ना करने गए ना बुरा करने गए, सहजता से कुछ घटनाएं घटनी थी घट गई और हम तो आगे बढ़ गए। अगर ऐसा कोई जीता है वो वही जी सकता है जो खुद में जागृत है, यत्नवान है, जिसे अपने जीवन प्रवाह में अपने आप के भीतर कोई प्रकार की बाधाएं नहीं है, अपने भीतर मन में कोई बाधाएं नहीं है। जब तक मन में बाधाएं हैं अहंकार की, लालच की, पुण्य कमाने की, पाप से डरने की, जब तक भीतर में बाधाएं हैं तब तक हर घटने वाली घटना कोई ना कोई बंधन करवाएगी। लेकिन जब भीतर में कोई बाधा ही नहीं बची तो प्रवाह, जीवन धारा प्रवाह, प्राण प्रवाह खुद ब खुद चल रहा है। कुछ घटनाएं घट गई तो घट गई, व्यक्ति आगे बढ़ गया। कोई ऐसा जिए तो वह मुक्त पुरुष है। लेकिन जब तक हम अभी ऐसे नहीं हुए तब तक क्या करें? सवाल यह है कि हम अभी ऐसे नहीं हुए कि हमारी प्राण धारा अबाधित हो गई हो, हमारे भीतर की धारा बिना किसी तरह के डिस्टर्बेंसेस की हो गई हो, हमारे अपने चित्त में कितने तरह के विकार है, कितने तरह के रोड़े हैं, कितने तरह की बाधाएं हैं, दंभ पड़ा है, अभिमान पड़ा है, लालच पड़ा है, आलस पड़ा है, प्रदर्शन की भावना पड़ी है, छुपाने की भावना पड़ी है। अब हमारे अपने अंदर अभी तक इतने सारे दोष पड़े हैं, तब हम क्या करें? और ऐसे में अगर हमसे कुछ कृत हो जाए, हम ना चाहते हुए भी हमसे किसी का बुरा हो जाए, तो हम क्या करें? सम्यक राह तो ये थी कि हम कुछ करने ही ना जाए, लेकिन अब ऐसा तो है नहीं, हम जिस दशा में जी रहे हैं वह कुछ न कुछ करने तो चले ही जाते हैं, तो हम क्या करें? इस सृष्टि के संगीत में, सहज प्रवाह में मेरे द्वारा कोई बाधा न पहुंचे, ये भावना भाते हुए भी अगर कदाचित बाधा पहुंच जाती है तो व्यक्ति अपने द्वारा किसी को मिली बाधा के लिए पूरे भाव के साथ, पूरे ज्ञान के साथ निवृत्ति के तीसरे मंत्र की आराधना करे। और निवृत्ति का तीसरा मंत्र है मिच्छामि दुक्कडम। मिच्छामि दुक्कडम, दुक्कडम दुष्कृतम, वो जो अशुभ कार्य हो गया, वह जो अकरणीय कार्य हो गया, वह जो नहीं बोले जाने योग्य वचन बोल दिया गया, तो क्या हो? मिच्छामि दुक्कडम, वह दुक्कडम, वह दुष्कृत्य मिथ्या हो जाए, मिथ्या हो जाए, निष्फल हो जाए, फल से मुक्त हो जाए, आकृति से मुक्त हो जाए। उस दुष्कृत्य की अब मैं अपने हृदय से आलोचना करते हुए कहता हूं कि वह दुष्कृत्य मेरा निष्फल हो, निष्फल हो, निष्फल हो।
पहले हमें सम्यक बोध हो कि हमारी लाइफ में हमें कैसे जीना, कुछ भला करने जाना या बुरा करने जाना, करने नहीं जाना, अहंकार रहित होना, कर्ता भाव रहित होना, आरंभ रहित होना। लेकिन कदाचित अब भी हम आरंभ रहित नहीं हो पाए हैं तो क्या करना? फिर अगर सोच से, वचन से, कार्यशैली से हमारे द्वारा कुछ भी दुष्कृत्य हो गया है, चाहे उस दुष्कृत्य ने किसी को प्रकट प्रभावित किया है या प्रकट प्रभावित नहीं किया है। जैसे कई बार कोई सामने वाला व्यक्ति समझ पाता है आपने चोरी की, सामने वाले को पता ही नहीं लगा, तो वो प्रकट प्रभावित तो नहीं हुआ। वो उसको पता लगेगा तब तक न जाने कितने दिनों महीनों बीत चुके होंगे, और हो सकता है उसको पता भी नहीं लगेगा कि आपने चोरी की, वो तो प्रकट प्रभावित हुआ ही नहीं। लेकिन आपको तो पता है कि आपने चोरी की, आपको तो पता है कि हमने मिलावट की, हमको तो पता है कि हमने झूठ बोला, चाहे वो झूठ पकड़ा ही नहीं गया, और पकड़ा नहीं गया तब तक हम लोगों को वैसे भी लगता है कि दंड तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि पकड़ा जाएगा ही नहीं, मैंने तो बड़ी साफ सफाई से झूठ बोला, हर सबूत पिटा दिए हैं, तो पकड़ा तो जाने वाला ही नहीं है। लेकिन कभी ऐसा भी हो कि आप आपके कृत्यों से कोई प्रकट प्रभावित नहीं हुआ, लेकिन झूठ बोला तो गया है, आचरण की मर्यादाओं को उल्लंघन तो किया है, उल्लंघन तो किया है, तो ऐसे में क्या करना? तस् मिच्छामि दुक्कडं, बंधे हुए कर्म निर्जरित हो जाएंगे, प्रवृत्ति से हम निवृत्ति में आ पाएंगे अगर हम निवृत्ति के इस तीसरे वेद की, इस तीसरे मंत्र की सम्यक तरह से आराधना करेंगे। कल हमने निवृत्ति के दो मंत्रों की बात की थी, एक था निस्सिहि और दूसरा था खमत खामना। आज तीसरा मंत्र है, वह है मिच्छामि दुक्कडं। बहुत सारे लोग जो और दिनों में प्रतिक्रमण करे ना करे, पर्युषणों के अंदर अपना प्रतिक्रमण करने की भावना जरूर रखते हैं। जहां भी उनको निकट में प्रतिक्रमण करने का अवसर मिलता है पहुंचते भी है। हाँ, बहुत सारे लोग प्रतिक्रमण करना जानते नहीं है, इसीलिए सामने वाला एक व्यक्ति बोलता है और बाकी लोग उसको फॉलो कर रहे होते हैं। अब जो व्यक्ति बोलता है उसके सारे पार्ट तो समझ नहीं आते, लेकिन पार्ट के अंत में बोला गया एक शब्द सबको समझ आ जाता है। वो क्या है? एक बोलता है, सारे लोग रिपीट भी करते हैं, ऐसा ही होता है ना। और तब एक सवाल पैदा होता है कि मिच्छामि दुक्कडं दे तो दिया, पर इस मिच्छामि दुक्कडं का मीनिंग क्या और किसके लिए दिया वो हमें पता नहीं। तो ऐसे में क्या करना? अब आप लोग अज्ञान में ना रहो, चाहे प्रतिक्रमण के पाठ याद नहीं है तब भी अपने अतिक्रमणों का ज्ञान तो है ना।
प्रतिक्रमण के पाठ चाहे याद नहीं हो, अपने अतिक्रमणों का पता तो सबको चलता है। ऐसा तो बच्चा हो या बड़ा हो, पढ़ा लिखा हो या गैर पढ़ा लिखा हो, पता तो सबको चलता है कि मैं कहाँ कहाँ आउट ऑफ ऑर्डर होता हूँ, कहाँ कहाँ अकरणीय कर लेता हूँ, कहाँ कहाँ किसी को कष्टदायी बोल देता हूँ या कार्य कर लेता हूँ या सोच लेता हूँ। तो ऐसे में अपने अतिक्रमणों को पहले याद करना कि मैंने अतिक्रमण क्या क्या किया, प्राकृत आज्ञा का उल्लंघन कहाँ किया, आकृत आज्ञा का उल्लंघन कहाँ किया और जागृत आज्ञा का उल्लंघन कहाँ किया। Natural order, social order, spiritual order, जब तीनों का पता लगा लेंगे उसके बाद में कहना कि जहां जहां मेरे द्वारा जाने अनजाने, चाहे अनचाहे, इंटेंशनली या अनइंटेंशनली कोई भी दुष्कृत्य हुआ है तो मेरा वह दुष्कृत्य निष्फल हो, निष्फल हो, निष्फल हो। वह दुष्कृत्य दुक्कड़म मिच्छामि यानी मिथ्या हो, मिथ्या हो यानी कि अब फल को प्राप्त न करे, वो घटनाएं न घटाए। मैं उस दुष्कृत्य से अपने आप को डिस्कनेक्ट करता हूँ। इस तरह से भाव करके हम मिच्छामि दुक्कडम वर्ड पहले अपने दुष्कृत्यों को याद करेंगे, फिर उन दुष्कृत्यों को अपने हृदय में से, अपने भावों में से निकालते हुए कहेंगे कि वह दुष्कृत्य निष्फल हो। कर सकते हैं ना? तो बताओ कौन ऐसा है जिसको प्रतिक्रमण के पाठ नहीं याद होते हुए भी वो प्रतिक्रमण नहीं कर सकता? क्यों नहीं कर सकता? कर सकता है। हम में से हर व्यक्ति अपना प्रतिक्रमण कर सकता है, क्योंकि अपने अतिक्रमणों का ज्ञान हमें है और हमारा प्रतिक्रमण कोई दूसरा नहीं करवा सकता। वो पाठ बोल सकता है, वो व्याख्या कर सकता है, लेकिन प्रतिक्रमण तो हमें सबको स्वयं का ही करना है, क्योंकि हमने अपने भीतर में अतिक्रमण किया है। तो उसका पता करना अतिक्रमण क्या किया और उसके बाद में उसको मिच्छामि दुक्कडम देना। अगर इस तीसरे वेद की हम साधना करते हैं तो हमारे भीतर से प्रमाद भी समाप्त होंगे, कषाय भी समाप्त होंगे और शनै शनै आरंभ भाव भी समाप्त हो जाएगा। और जब आरंभ भाव समाप्त हो जाएगा फिर हम इस दुनिया के प्रति शिकायतों से मुक्त हो चुके होंगे, क्योंकि हमारे हृदय में ये समझ आ चुकी होगी कि हमें कुछ अच्छा करने जाना, अहम भाव के साथ कुछ अच्छा करना दिखाना, वो भी हमें नहीं करना। अगर भाव उठा और घटना घटे तो घटने दो, रोको मत। लेकिन अगर भाव नहीं उठा तो अपने भीतर कोई औपचारिकता हमें पैदा नहीं करना। इतने सहज हम बनना सीखे। जब सहज और सरल होते हैं तो हम स्वाभाविक होते हैं, हम धर्ममय होते हैं। लेकिन जब हम कृत्रिम और औपचारिक होते हैं तो हम सारे लोग बनावटी होने की वजह से धर्म करें या ना करें हम धार्मिक नहीं होते। सरल बने, सहज बने। जय हो।